This game involves an elements of financial risk and may be addictive. Please play responsible at your own risk. नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज के हम वीडियो में जानेंगे कि दोस्तों back or lay kya hota hai. तो दोस्तों बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको बताऊंगा back or lay kya hota hai, और दोस्तों इसका पूरा आपको प्रैक्टिकल लाइव वीडियो करके भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और दोस्तों अगर लिंक ओपन ना हो तो हमने यूज़र नेम भी वहाँ पर दे रखा है। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिएगा, जहाँ पे आपको फ्री अपडेट्स, आपका कुछ भी डाउट्स हो, क्वेरी हो, तो दोस्तों वहाँ पर मैं हाथों हाथ उसे सॉल्व कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि दोस्तों हमने जो चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक और यूज़र नेम दे रखा है, तो दोस्तों यूज़र नेम पर दोस्तों आप मेरे क्लिक करोगे at the rate tips for you E R, तो दोस्तों मैं डायरेक्ट आपको पर्सनली आ, मुझे मतलब आप पर्सनली मैसेज भी कर सकते हो, मैं आपको पर्सनली भी ऐड वहाँ पे कर लूँगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों back or lay kya hota hai. तो देखिए दोस्तों यहाँ पाकिस्तान के सामने लिखा है बैक और यहाँ पर ग्रीन पे लिखा है ले। अब दोस्तों यहाँ पर नेपाल के सामने भी यहाँ पर ब्लू अक्षर में लिखा है बैक और यहाँ पर लिखा है ले। तो अब देखिए दोस्तों बैक का मतलब होता है पैसा लगाना। मतलब दोस्तों अगर आप चाहते हो कि पाकिस्तान विन करे तो दोस्तों आप यहाँ पर पाकिस्तान के सामने बैक कर सकते हो। मतलब आप सौ रुपये लगाओगे तो आपको सिर्फ दो रुपये मिलेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आप नेपाल के सामने अगर सौ रुपये दोस्तों यहाँ पर आप लगाते हो तो दोस्तों आप सौ में मल्टीप्लाई कर लो फोर्टी का, मतलब दोस्तों आपको अप्रोक्स फोर थाउजेंड के अप्रोक्स पैसे आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये जो ब्लू कलर की लाइन होती है इसका मतलब होता है बैक, मतलब हमेशा पैसा लगाना, और ले का मतलब होता है खाना। अगर दोस्तों आपको लग रहा है कि पाकिस्तान हारेगा तो दोस्तों आप यहाँ पे ले कर सकते हो। अगर आपको लगता है दोस्तों यहाँ पे नेपाल हारेगा तो आप दोस्तों यहाँ पर उसको ले कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इसमें कोई बेनिफिट नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे पाकिस्तान का बिल्कुल भी उन्होंने रेट नहीं दे रखा है। तो दोस्तों बैक का मतलब होता है पैसा लगाना और ले का मतलब होता है उसको हराना। लेकिन दोस्तों आपको अगर आप नए यूज़र हो तो दोस्तों आपको पिंक वाले का दोस्तों ये जो यूज़ होता है इसको दोस्तों आपको यूज़ करना ही नहीं है। दोस्तों आपको अगर आप नए पंटर हो तो आपको सिर्फ बैक पे ध्यान देना है। बैक का मतलब हमेशा होता है यस, या हमेशा होता है मतलब किसी टीम को जिताना। आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि अगर आपको पाकिस्तान के जिताना है तो पाकिस्तान के सामने बेट प्लेस करना है। अगर आपको लग रहा है नेपाल को जिताना है तो नेपाल के सामने आपको बेट प्लेस करना है। अब देखिए दोस्तों कई बार क्या होता है कि जब दोस्तों तीन से ऊपर ओट्स हो जाते हैं, देखिए दोस्तों ये चालीस है, मतलब तीन से ऊपर ओट्स हो जाते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर बेट नहीं लग पाती है। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है, जो बुक मेकर्स है, बुक मेकर्स में आपको जैसे यहाँ पर दे रखा है टू पॉइंट फाइव और थ्री पॉइंट फाइव। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पर लग रहा है कि नेपाल जीत सकता है तो दोस्तों आपको यहाँ क्या करना है, ले पे बेट आपको लगा देनी है, ठीक है। जब मैच चालू होगा तो आप, आपको अपने आप पता चल जाएगा। मतलब दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पे नेपाल जीतेगा तो दोस्तों यहाँ पर बेट नहीं लगेगी, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों तीन से ऊपर का रेट है। तो दोस्तों जब भी तीन से ऊपर का रेट होता है तो बे आ, मतलब वो यहाँ पर बेट नहीं लग पाती है। तो दोस्तों आपको बुक मेकर में जाना है और दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपल सा, अगर आपको लगता है पाकिस्तान जीतेगी तो आपको बैक कर देना है, आपको लगता है नेपाल जीतेगी तो यहाँ पर दोस्तों आपको ले पे क्लिक कर देना है। मतलब पाकिस्तान को आपको लग रहा है कि नेपाल जीतेगी मतलब पाकिस्तान हारेगा, तो आपको यहाँ दोस्तों ले पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जितने भी ओट्स होंगे वहाँ पे ये बेट लग जाएगी। तो दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि ब्लू का मतलब होता है बैक, मतलब लगाना, पैसा लगाना, ले का मतलब होता है उसी टीम को हराना। आप दोस्तों इससे भी याद रख सकते हो, ब्लू का मतलब होता है पैसा लगाना, मतलब उस टीम को विन करना, या मतलब पिंक का मतलब होता है उस टीम को हराना। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ और चीज़ें भी दे रखे हैं, कैश आउट। तो दोस्तों ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कैश आउट क्या होता है। अब चलिए दोस्तों कुछ आपको बेसिक चीज़ें भी बता देता हूँ, सेशन का बता देता हूँ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है टेन आवर सेशन, मतलब नेपाल के रन यहाँ पे बता रखे हैं दोस्तों, क्या दस ओवर में नेपाल के रन थर्टी सिक्स बन जाएंगे या थर्टी एट बन जाएंगे। अब दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा, देखिए नो, इसका मतलब नो, मतलब कैसे पता चलेगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों अगर आपने लिख दिया यहाँ पर दस ओवर में नेपाल के थर्टी सिक्स रन नहीं बनेंगे, तो दोस्तों अगर यहाँ पर थर्टी सिक्स भी रन बन जाते हैं तो आपका सेशन फेल हो जाएगा। अगर आपने थर्टी सिक्स नो लिखा है तो दोस्तों आपके यहाँ पे रन बनने चाहिए थर्टी फाइव या उससे कम। अगर वो थर्टी सिक्स भी बन गया तो आपका सेशन फेल हो जाएगा। ऐसे दोस्तों अगर आपने यहाँ लिखा दस ओवर में नेपाल के रन, तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपने लिखा है थर्टी एट मतलब यस करा है, तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे क्या करना है, मतलब थर्टी नाइन बनना चाहिए या थर्टी नाइन से ज़्यादा बनना चाहिए। अगर थर्टी एट भी बना तो दोस्तों आपका फेल हो जाएगा। सेम ऐसा कैसा इसका भी रहेगा, पाकिस्तान का पचास ओवर का सेम ऐसा ही रहेगा। अगर आपने लिखा है कि पाकिस्तान के रन पचास ओवर में तीन सौ उनतीस बन सकते हैं, तो दोस्तों आपको यहाँ पे अगर नो कराए तो उसके रन तीन सौ अट्ठाईस या तीन सौ अट्ठाईस से कम बनने चाहिए। अगर यहाँ पे थ्री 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 लिखा है तो दोस्तों यहाँ पर इसके रन थ्री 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 से ज़्यादा बनने चाहिए। अगर थ्री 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 भी बन गया तो आपका सेशन फेल हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इतना ही बताऊंगा, बाकी आपको नेक्स्ट वीडियो में ये जो विकेट, अब जैसे दोस्तों मैं आपको बेसिक बता देता हूँ। जैसे फर्स्ट विकेट पाकिस्तान, इन्होंने दे रखा है कि चालीस रन के पहले पहले पाकिस्तान का विकेट गिर जाएगा। अगर आपने दे रखा है नो, तो यहाँ पे दोस्तों थर्टी नाइन रन या उससे पहले इसका विकेट मतलब गिरना चाहिए, मतलब नो। यस का मतलब होता है कि दोस्तों यहाँ पर फोर्टी वन या उसके बाद का, समझ गए होंगे दोस्तों आप। मतलब अब जैसे यहाँ पे दोस्तों दे रखा है वन ट्वेंटी और वन मतलब नाइन्टी, इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि आप सौ रुपये लगाओगे तो आपको एक सौ बीस रुपये मिलेंगे। अगर यहाँ पे आप सौ रुपये लगाओगे तो सिर्फ आपको नब्बे रुपये ही मिलेंगे, क्योंकि आपको ही पता है दोस्तों पाकिस्तान का विकेट नहीं गिरेगा, नेपाल एक कमज़ोर टीम है, तो इसलिए यहाँ पर उन्होंने रेट कम कर दिया है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप प्लीज़ मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, जिसका यूज़र नेम मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो उम्मीद है आपको दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा।